मेरा नमस्कार आज हम प्रेस कॉन्फरेंस इसलिए कर रहे हैं कि राजसभा में सरकार हमको बोलने नहीं दे रहे हैं रूल 267 के तहट हम लगातार 11 दिन से यह मनिपूर का विशे उठा रहे हैं और मनिपूर यह सब्जेक्ट या किसी चोटी मोटी घटना नहीं है यह तो देश का बहुत बड़ा एक गटना है और खास करके हम यह चाहते थे कि प्रदान मंत्री जी सदन में आये अपने विच्छार रखे क्योंकि सिर्फ हो मिनिस्टर का सवाल नहीं है और जो चीजे प्रदान मंत्री के आधीन होते हैं जो सूचना है उनको मिलती है वो सारी सूचना हो मिनिस्टर को नहीं मिल सकता है उसमें लिमिटेशन है लेकिन यहाँ पर सदन में प्रदान मंत्री आकर बात करने के लिए तयार नहीं है वो एलेक्शन प्रचार में है राजस्तान जा रहे हैं मद्यप्रदेश जा रहे हैं चत्तिसगर जा रहे हैं और आज पूना में हैं और ऐसी कोन सी बड़ी वहाँ पर इवेंट है कि पार्लमेंट छोड़कर वहाँ पर जाते हैं और अपोजिशन पार्टी के खिलाब भी बात करते हैं कहीं भी जाने दो अपोजिशन पार्टी को टोकते हैं और जो व्यक्ति, जो प्रदान मंत्री सदन में रहे कर जवाब देने के बजाए ये बाहर जवाब देते हैं, बाहर हमको टीका टिपनी करते हैं, अरे भई आप सदन में आओ, अपनी बात रुखो, हम भी उसको उत्तर देंगे, हम जवाब देंगे, उत्तर वीकिसल बने सरे टो में जवाब देंगे, जवाब सतुक्तर लिटेंगे खर ख्रवाब जवा संवाबगा एल समेस्टो हॉत्रे More than 200 people have died, 5,000 people are injured, nearly 60,000 people are vacated their houses, more than many houses destroyed, सब कुछ वहां पर हुआ है, कि होते हुए भी वहां पर यह मोदी जी आकर बात करना नहीं चाहते, और हमको बार बार यह कहते हैं, सरकार के ओर से भी, शायद मैं आज चेर्मेन साथ भी हम विनन्ति की, वैं 267 और 176 में भूत परक है, अंतर है, 176 में 2,5 गंटे की चर्चा हो सकती है, लेकिन 267 में लंबी चर्चा हो सकती है, हर एक पार्टी के लोग बात कर सकते हैं, और 5 गंटे अगर पार्लमेंट में आप समय ताई की है, तो एक-एक पार्टी, जो मेजर पार्टी है, उसको 15 मिनिट मिलेगा, बाकी के लोगों को 10 मिनिट मिलेगा, और जो छोटी पार्टी हैं, एक-एक दो मिनिट मिलेगे, आप बताई है, इतनी बड़ी घटना, इतने लोग एक तरफ स्त्रियों का नंगा परेड हो रहा है, मार रहे हैं, दुकान जल रहे हैं, मोटर, कार, घर जल रहे हैं, ये सब कोन करा रहा हैं, और वो कहिते हैं कि अपने हो मिनिस्टर तीन दिन वहाँ थे, अरे भई तीन दिन वहाँ अगर थे मनिपूर में, पिर ये समस्चा को सुल जाये क्यों नहीं, अभी बढ़ रहा है क्यों, ये हमारा उनको पूछना है, और उसका उत्तर क्या मिलता है, हमको वो भी देखना है तो इसलिए दोस्तों, हमेशा मेडिया में ये कन्फिजन कर रहे हैं कि वो तो चर्चा के लिए तयार है, लेकिन अपोजिशन पार्टी तयार नहीं है, अरे अपोजिशन पार्टी तो तयार है, इसलिए 11 दिन से हम सतत कोशिस कर रहे हैं, पहली बार 65 लोग यंपीस 267 पर नोटिस दिए, इस से बढ़के क्या होना है, इतियास में इतना बड़े संक्या में है, जो नोटिस दिए हैं, मैं समझता हूँ, ये पहली बार है, इन स्पार्ट आप देट, आर नोट वरीड, क्योंकि उनके पास मिज़ॉर्टी है, बुल्डोजर लगा रहे हैं, और कि आज हम जो चीजे वहाँ पर रखना चाहते थे, तो चंद चीजे रख नहीं पाए, और वो हमेशा यह कहिते, 267 कभी भी चर्चा में नहीं आया, सदन में वो चेर्मेन साब को भी वही बताया गया उन्होंने, लेकिन हमारे पास आकड़े हैं, 267 में साथ बार, सेवन उकेजन्स, उन्होंने सदन में कोस्टन अवर बाकी के सभी बिजनेस स्टॉप करके, सात बार समय दिया गया है, उसी तरह कोस्टन अवर स्टॉप करके, दस occasion पे उन्होंने इस पे चर्चा ऐसे विश्वय पे 267 पे चर्चा करने के लिए समय दिया गया है और हमारी government जब थी उस वक्त के भी बहुत है यह तो आने के बाद democracy में इनका कम विश्वास है और बात करने में इनका ज़्यादा विश्वास है देखिए मनमाउन सिंग्जी जब थे तब इन लोकों ने एक यही शायद नौर्थ इस्ट रीजन का एक समय आया था उसमें उन्होंने खास कर वेंकाया जी ने वेंकाया नाईडू ने एक question पूचा था उस वक्त अगस्ट 17 दो हजार बाराकू क्या है क्वेश्चिन अवर् क्वेश्चिन अवर् वास सुस्पेंड बाइड थे चेर्में तो टेक अप दिस्कुशन अन टौपिक अटक्स पूचिन अवर् वेंकाया नाईडू एक उठाय दे सवालू तो सभी क्वेश्चिन अवर् क्वेश्चन सस्पेंड करो बिजनेस सस्पेंड करो इसको इंपोर्टन्स दे कर आप चर्चा सुरू करो तब डाक्टर मनमोहन सिंग जी उस चर्चा में पार्टिसिपेट के और उन्होंने उत्तर दिया अईसे कहीं गुदान मेरे पास है समय नहीं है और आपको भी उतना समय नहीं है इतने हमने जो प्रिसिडेंट है या पीछे के जो नेता उन्हें कहा है बाजपाई जी भी कहें और बाजपाई खुदी यह कहते थे कि इस कोस्चन और सस्पेंड करके इसको चांस देना चाहिए जब नेता लोग बड़े नेतालों उनके नेता लोग भी इसी सवाल पर नहीं बार मुद्धे उठा कर तो प्रस्टना कोस्चन और और बागिए चीजें सस्पेंड करके लिए तो यह आज यहां पर हमको धंकाया जा रहा है और हमको कहा जा रहा है कि अगर आप बार-बार उठे तो आपको बड़ी सिक्षा मिलेंगी यह कौन कर रहे हैं चेर्मेन के मुझ से सरकार करवा रही है सरकार अगर यह बाते नहीं करती तो नहीं होता था और दूसरी चीज़ एक हमारे सीनियर स्रीमती रजनी ताई पाटिल उसको सस्पेंट किया गया एक सेशन में एक सेशन के लिए अब यह दूसरा सेशन चल रहा है फिर भी उसका रियोक नहीं हो रहा है क्या डेमोकरसी है यह तो डिक्टेटर स्रीप है मैं तो यह कहूंगा कोई कुछ भी बोलने दो यह तो हिटलर शाही है तो इसलिए मुझे बड़ा दुक होता है मुझे भी थोड़ा अनुवव है हमेशा मैं पार्लमेंट में सुब्बे से शाम तक बैटने की मुझे आदत है सुनने की आदत है लेकिन इसको भी कभी नहीं भूलना चाहिए कि हम बैटते इसलिए कि विचार दुसरों के सुनने के लिए लेकिन वहाँ पर कोई भी बात सुनने के लिए भी तैयर नहीं है और जब हम बात करने के लिए उठते हैं वो आपोजिशन पार्टी की बात को वो आपोज करते हैं और रूलिंग पार्टी वाले उठके चिलाते हैं नू और मेरा माइक बंद करते हैं बोलने के लिए इजाज़त तो एक बार कहते हैं दस सेकेंड में मेरा माइक बंद होता कैसा होता? उससे हमसे क्या नुकसान है मैं तो समझूँगा ये मेरा अपोजिशन पार्टी लीडर को वो एक अलग नजर से देखते हैं ये तो अपमान है मेरा और अपोजिशन पार्टी के नेता को आप अपमान एक तरफ करते हो दूसरी तरफ आप सदन में बैठ के बोलते हो कि राजस को अब हो प्रधान मंतरी और पूर प्रधान मंतरी यह सभी लोग मेरे लिए उनको हमने प्रार्थमिक्ता देते हैं तो कहा प्रात्मिकार सई कोश्चन पूचे तो भी वो लोग देते नहीं अब हाली में रूल्स के मताबिक ही संजाई सिंग ने सवाल उठाया था तो वो सिर्प वेल के अंदर आकर वो पूछ रहे थे उनको भी सस्पेंट किया गया है तो ऐसी चीजे आज सरकार कर है और इसका मुकाबला हम करते रहेंगे इंडिया पार्टी डरने वाली नहीं है डर के भाग भाग जाने के लिए इंडिया पार्टी नहीं बनी मुकाबला इनका करेंगे इनको हराएंगे दो हजार चोबिस में और जो कुछ भी हमारे उपर वो अन्याय कर रहे हैं करने दो हम टूल